हाय फ्रेंड्स, आपका हमारे YouTube channel meals and gadgets में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम parwal ki sabzi बनाएंगे। parwal ki sabzi एक आम सब्जी है और हर घर में बनाई जाती है, लेकिन आज हम इस parwal ki sabzi को डिज़ाइनर रूप देके खास बना देंगे। हम parwal ki sabzi को पाल वाली नाव के रूप में बनाएंगे। तो चलिए अपनी parwal ki sabzi बनाना शुरू करते हैं। इस सब्जी को बनाने के लिए हमने पांच परवल लिए हैं। सबसे पहले परवल के टॉप को काट कर इसे बीच से दो कर दें और एक नाव का रूप दे दें। हम अपने सभी पांचों परवल ऐसे ही बीच से काट कर उन्हें नाव का रूप दे देंगे। पांच परवल को बीच से काट कर हम परवल की दस नाव तैयार कर लेंगे। देखिए, हमने सभी परवल बीच से काट कर उनसे नाव तैयार कर ली हैं। parwal ki sabzi की ग्रेवी बनाने के लिए हमने एक मीडियम साइज के प्याज को रफली चॉप्ड कर लिया है। प्याज को रफली चॉप्ड करने के बाद इसे एक बोल में रख दें। इसके बाद एक इंच के अदरक का टुकड़ा रफली चॉप्ड कर लें। हमें सभी सब्जियां मोटी-मोटी ही काटनी हैं। अदरक को चॉप्ड करने के बाद इसे भी एक बोल में रख दें। इसके बाद हम दो हरी मिर्च को मोटा-मोटा काटेंगे। हरी मिर्च को रफली चॉप्ड करने के बाद हम पांच कली लहसुन को दो टुकड़ों में काट कर प्याज वाले बोल में डाल देंगे। इसके बाद हम दो मीडियम साइज के टमाटर लेंगे और इन टमाटरों को आठ टुकड़ों में काट लेंगे। इसके अलावा हमने एक टेबलस्पून काजू को एक बोल में पानी में भिगो दिया है। अब हम एक कढ़ाई में कुकिंग ऑयल डालेंगे और इस कढ़ाई को गैस पर रखकर हम तेल को गर्म कर लेंगे। जब कुकिंग ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें कटे हुए प्याज डालेंगे। हमें प्याज ब्राउन नहीं तलना है, हम प्याज को पिंक होने तक तलेंगे और उसके बाद प्याज को बाहर निकाल लेंगे। हमें प्याज को हाई फ्लेम पर तलना है। हमारा प्याज तल के पिंक हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। कढ़ाई में प्याज तलने के बाद अब हम परवल तलेंगे। हम तेल में परवल को काट कर तैयार की गई दस नाव को डाल देंगे। हम परवल को दोनों साइड से तलेंगे ताकि ये अच्छी तरह गल जाएं और गोल्डन ब्राउन होने पर इन्हें बाहर निकाल लेंगे। जब तक हमारे परवल तलकर गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं तब तक हम ग्रेवी का मसाला पीस कर तैयार कर लेते हैं। मिक्सर ग्राइंडर में सबसे पहले टमाटर और अदरक डाल दें। इसके बाद इसमें भिगोया हुआ काजू डाल दें। अब मिक्सी के जार में तला हुआ प्याज डाल दें। प्याज डालने के बाद मिक्सी जार को बंद कर दें और इसे पीस लें। हमारे परवल एक साइड से सिक चुके हैं। अब हम इन्हें पलट देंगे और दूसरी साइड से सिकने देंगे। हमारा परवल दोनों साइड से सिक चुका है और देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इस परवल को कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे।
हमारे परवल तल चुके हैं और देखिए हमारा मसाला भी पिसकर तैयार हो चुका है। अब कढ़ाई में एक टीस्पून कुकिंग ऑयल छोड़ के बाकी सारा कुकिंग ऑयल निकाल लें। अब कढ़ाई में पीसा हुआ मसाला डालकर इसे दो तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनें। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सही समय पर हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए Bell Icon प्रेस करें। अब हम कढ़ाई में आधा टीस्पून हल्दी डालेंगे, आधा टीस्पून पिसी लाल मिर्च डालेंगे, आधा टीस्पून धनिया डालेंगे, आधा टीस्पून खटाई डालेंगे। खटाई डालने के बाद इन सभी मसालों को अच्छी तरह चलाकर मिला देंगे। जब थोड़ी देर ये मसाले भुन जाएं, उसके बाद हम इसमें एक टीस्पून गरम मसाला या किचन किंग मसाला डालेंगे। गरम मसाला या किचन किंग मसाला डालने के बाद हम इसमें एक टीस्पून लेवल से नमक डालेंगे और नमक डालकर इसे अच्छे से चला देंगे। सभी मसाले डालने के बाद इसे लो फ्लेम पर थोड़ी देर चलाएं ताकि हमारे सभी मसाले भुन जाएं। इसके बाद एक टीस्पून कसूरी मेथी को हथेली के बीच में रगड़कर कढ़ाई में डाल दें और चलाकर मिला दें। इसके बाद कढ़ाई में दो टीस्पून मलाई डालें और इसे चलाकर मिला दें। मलाई डालकर चलाकर मिलाने के बाद कढ़ाई में आधा गिलास पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालें। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे चलाते रहें और ग्रेवी को पका लें। हमारी ग्रेवी पककर तैयार हो चुकी है। अब एक तड़का पैन को गैस पर रखें। पैन में दो टेबलस्पून देसी घी डालें। जब देसी घी गर्म होकर पिघल जाए तब इसमें एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालकर तड़का तैयार कर लें। हमारा तड़का तैयार हो चुका है। अब हम इस तड़के को ग्रेवी पर डाल देंगे। तड़के में डाली गई कश्मीरी लाल मिर्च लाल ही रहनी चाहिए, इसे काला नहीं पड़ना चाहिए। कश्मीरी लाल मिर्च के प्रयोग से ग्रेवी का कलर बहुत खूबसूरत हो जाता है। अब इस तड़के को चलाकर ग्रेवी में मिला दें। तड़का डालने के बाद हमारी ग्रेवी का कलर तो बहुत खूबसूरत हो ही गया है, इसकी महक भी बहुत सौंधी हो गई है। अब दो इंच का एक गाजर का टुकड़ा लें और एक दो इंच का मूली का टुकड़ा लें। गाजर और मूली के टुकड़े लेने के बाद हम इसके स्लाइस निकालेंगे। देखिए, दिखाए गए प्रोसेस से हम गाजर और मूली के स्लाइस उतार लेंगे। गाजर और मूली के स्लाइस निकालने के बाद हम इन स्लाइस को तिरछा काटेंगे और इन स्लाइस को नाव के पाल का शेप देंगे। देखिए, पहले हमने गाजर और मूली से स्लाइस उतार लिए हैं। अब हम इन्हें तिरछा काट कर पाल का शेप दे रहे हैं। देखिए, तिरछा काटते ही गाजर और मूली के स्लाइस नाव के पाल जैसे लगने लग गए हैं। गाजर मूली के इन पाल को अब हम परवल की नाव के बीच में सेट कर देंगे। देखिए, पाल अब नाव में सेट हो चुका है और अब हमारी परवल की ये नाव बहुत ही सुंदर लग रही हैं।
इसके अलावा हमने एक टुकड़ा टमाटर, एक टुकड़ा मूली, एक टुकड़ा गाजर और थोड़े से हरा धनिया को बारीक काट लिया है। इन सभी चीज़ों को बारीक काट कर एक बोल में डालकर मिला लें। अब हम इस काटे हुए मटेरियल को परवल की नाव और पाल के बीच में भर देंगे। नाव में इस काटे हुए मटेरियल को भरने के बाद हमारी नाव मल्टी कलर के फूलों से भरी हुई नाव लगेगी। देखिए, हमारी फूलों से भरी हुई पाल की नाव अब तैयार है। इसके बाद फाइनली अब हम सर्विंग प्लेट तैयार करेंगे। हमने एक बड़ी प्लेट लेकर इसके किनारों पर हरा धनिया लगा दिया है और हरा धनिया के ऊपर मूली गाजर के फूल रख दिए हैं। अब एक सर्विंग ट्रे को इस प्लेट के बीच में रखकर हम इसमें ग्रेवी पलट देंगे। देखिए, धनिया की हरियाली के बीच में हमारी ग्रेवी ही कितनी सुंदर लग रही है। अब हम इस ग्रेवी में परवल की नाव सेट करेंगे। एक एक करके हम ग्रेवी में परवल की सभी नाव सेट कर देंगे। देखिए, परवल की सभी नाव हमारी सेट हो चुकी हैं। लीजिए, आपके सामने श्रीनगर की खूबसूरत पाल की नाव अब तैयार है। इसमें हरियाली भी है, नदी भी है, फ्लावर भी हैं और नाव भी है। हमारे वीडियोस पर प्लीज़ कमेंट अवश्य करें, हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारे परवल की नाव की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Bell Icon प्रेस करें। हमारी अन्य स्वादिष्ट रेसिपीज़ के वीडियो के लिंक इस वीडियो के अंत में आई बटन में पड़े हुए हैं। Thank you for watching.